तो फ्रेंड आप लोग इस डब्बे को देख रहे हैं इसके अंदर है एक मिनी कंप्रेसर जो की बाइक साइकल वगेरे में हवा भरने के काम आता है तो अभी इसको मैं देखेंगे हम लोग कि इस कंप्रेसर का अन्वोक्षिंग और प्राइड डेटेल अगर आप लोग देख करके आप लोग देख सकते हैं चलिए इसको देख सकते हैं कि यह बाइक में हवा भर पाता है या नहीं तो फ्रेंड अभी एक देख रहे हैं बाइक है मेरे पास तो इस बाइक में पहले हवा निकालेंगे फिर देखेंगे कि यह हवा भर पाता है कि नहीं इस कंप्रेसर से तो शिर्फ इसी कंप्रेसर से देखेंगे, तो चलिए इसको बाइक का पहले हवा निकालते हैं, फिर देख लेते हैं कि यह हवा भर पाता है कि नहीं. चलिए जल्दी से इसको फड़ा फड़ लेते हैं अन बोक्सिंग तो देखें आप लोग बस ऐसे निकाल लेते हैं अन बोक्सिंग में आप लोग देख रहे हैं यहां पर एक गेज मीटर है जो की एयर के रेसर को दिखाएगा अन बटन है और इसका पूरा डिटेल आप लोग देखें क्या क्या मिलता है और इसके आगे एक सिग्रेट पलक था उसको मैं काट दिया सारा वायर ऐसे ही है चलिए इसको कनेक्शन कर लेंगे फिर उसके बाद बाइक का हवा निकाले तो फ्रेंड अभी देखिए इस बाइक का हवा निकाल लेते हैं तो इसके चक्के पर डाइरेक्ट आते हैं और इसका हवा निकालते हैं तो इसका ए छुच्छी रहा इस पूरा हवा को कुछ पेचिया और दबाके निकाल लेंगे तो पेचिया है मेरे पास तो देखें इसमें जितना भी हवा है पूरा हवा मैं निकाल लेता हूं नहीं दे रहा होगा है चलिए अब त्यूलेश टायर है और लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा तो पूरी हवा इसमें से मैं निकाल लूँगा उसके बाद देखेंगे कि यो काम करता है कि नहीं तो देखिए इसमें से पूरी हवा निकल चुकी है इसमें कुछ भी हवा नहीं है यह देख सकते हैं पूरा तो फ्रेंड एक कंप्रेसर रहा और इसमें का यह पाइप रहा और निडिल आप लोग देख रहे होंगे कि इतना पर आया है तो इधर आ जाओ भाई थोड़ा वार छोटा पड़ रहा है और निडिल इसका दिखा देटा हूं तो देखिए अभी जीरो पे निडिल है और ए इसका नली तो इसको लगाते हैं इस छुच्ची में तो हम लोग इसको छुच्ची बलते हैं चलिए तो देखिए लगा दिया अभी देखिए इसमें से ही लगा है इसमें से लगा है और थोड़ा घूम गई है पाइप तो इसको ऐसे कर लोते हैं तो अब बराबर दिखाई औरनेके निंदी पर होगा है यहाँ पे लगा है और इसके बाद में इसमें और नीडिल को डेखते हैं जीरो पे है तो थोड़ा मुझाले कहां अंचेरक वडोर जीडियों पर और इसको करते हैं oon git अर्मितो भूष भी महीं हुआ है हविन उत्हुत नहीं हो रहा है। और ही और यहांका जो सुई है व भी कुस्िमी करें। यह सब्सक्तृ से लिए देखते ही। तो क्या यह बाध में हवहां भरताएगी आको क्या लगता है। तो देखें पेइं। अभी जीरो पी है, अभी कुछ भी नहीं हुआ है, वी जीरो पी कोई फार्ट विडियो नहीं कर रहा हूं, यहां पे चलदा है, और यह वाइब्रेशन कर रहा है, तो देखिए अभी कुछ भी हवा नहीं हुआ है अभी कुछ रहा है अभी कुछ रहा है अभी कुछ रहा है अभी कुछ कर रहा है अ कार रहा है प्रमट कर दोग्सित झाल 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 तो जैसा के फ्रेड आप लोग ने देखा वे हमारे चक्के के अंदर पुरी हावा भर चुका है और इसका उन्बॉक्सिंग और प्राइज डिटेल आप लोग को वीडियो को लास्ट में इसका लिंक मिलेगा वहां से मिल जाएगा वीडियो और यहां पर आप देख सकते हैं यह भर चुका है 50 PSI जो कि हवा भर चुका है तो ध्यान से देख लिजिएगा और यह बिल्कुल अपना अच्छे से काम कर दिया है तो देखिए अभी इसको मैं निकाल देता हूं तो अभी आप लोग के सामने ही हवा निकाला था इसमें से देखिए अब यह जीरो पे चला गया है फिर चेक करके इसको लगा के मैं दिखाता हूं कि कितना मतलब तो चलिए इसको लगा लेते हैं देखिए यह लग चुका है यहां से लगा और इसका फिर देख लेते ही तो 50 PSI ही है तो बिल्कुल यह अच्छे से काम किया है देखिए फिर मैं निकालता हूं देखिए थोड़ा हवा भी निकला होगा आप लोग देखे हों के और यहां पे फिर सुई को देख लेते हैं तो देखिए जीरो पे पहुंच चुका है सुई यहां पे जीरो दिखाई दे दे रहा होगा जीरो पे सुई है और फिर इसको लगाते हैं फिर देखते हैं तो लग चुका है और थोड़ा हवा निकलने के वज़ाद से देखिए यह 40 PSI हो गया है तो 50 था भी 40 हो गया है तो बिल्कुल अच्छे से काम किया है चलियो निकाल देते हैं और है तो फ्रेंड अभी से मैं हवा भरा हूं कि दोनों टायर में लेकिन मैं आपको अभी एक टायर का ही दिखाया तो यह आप लोग देखिए बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है और बहुत ही खुशी हुई यह 300 रुपए का पंप लेके अक्सर हमारे बाइक का हवा निकल जाता है तो हम लोग को दूर दोड़ना पड़ता है तो इसके लिए आप एक छोटा सा पंप ले सकते हैं 300 रुपए का पंप आएगा और उससे आप 12 बोल्ट की बेटरी से आप फवाब भर सकते हैं तो आज की वीडियो बस यहीं तक तब तक के लिए टाटा बाई बाई ऐसी यूज़ फूल वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी तो आप चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं